अस्सलामुअलैकुम, मैं Tajamul sir. इस वीडियो में जो हमारा आज का टॉपिक है वो है Euclid's definitions, axioms and postulates. Euclid एक ग्रीक मैथमेटिशियन था जिसने पॉइंट, लाइन और सरफेस को डिफाइन करा, ठीक है, और उसने कुछ डेफिनेशंस, एक्सियोम्स और postulates भी दिए थे। अब हम देखेंगे ये एक्सियोम होता क्या है। एक्सियोम एक ऐसा स्टेटमेंट, एक ऐसा रूल या एक ऐसी एजम्पशन होती है जो सही होती है, जो ट्रू होती है और उसको प्रूव करने की भी ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन उस स्टेटमेंट या उस रूल से हम बाकी स्टेटमेंट्स को प्रूव करते हैं, ठीक है, उसको कहते हैं हम एक्सियोम। अब हम देखेंगे ये postulate. Postulate क्या होता है? Postulate भी एक ऐसा स्टेटमेंट या एक ऐसा रूल या एक ऐसी एजम्पशन होती है जो सही होती है और जिसको प्रूव करने की भी ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन उससे हम बाकी स्टेटमेंट्स को प्रूव करते हैं, जैसे कि थ्योरम्स है, लेमास है, ठीक है, और इसको हम कहते हैं एक्सियोम भी, ठीक है, postulate को हम एक्सियोम भी कहते हैं। अगर इसको हम एक्सियोम कहते हैं तो नाम डिफरेंट क्यों है इनका? कुछ ना कुछ तो डिफरेंस होनी चाहिए ना। चलिए हम वो डिफरेंस पढ़ेंगे, एक्सियोम और postulate के दरमियान डिफरेंस क्या है। Axioms are self-evident assumptions which are common to all branches of science, while postulates are related to the particular science. Axioms जो होते हैं ना, ये सेल्फ एविडेंट assumptions होती है। सेल्फ एविडेंट का मतलब होता है जिनको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं होती है, जो ऑब्वियस होती है। ये ऑब्वियस assumptions होती है एक्सियोम्स, जो सारे साइंस में आम है, कॉमन है, ठीक है, जो यूज़ होती हैं सारे साइंस में, सारे मैथमेटिक्स में। लेकिन जो postulates होते हैं ना, ये सिर्फ एक ख़ास साइंस की ओर रिलेट करते हैं और वो है ज्योमेट्री। ये सिर्फ ज्योमेट्री में यूज़ होते हैं postulates, लेकिन जो एक्सियोम्स होते हैं ना, ये सारे मैथमेटिक्स में यूज़ होते हैं।